नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि हाल ही में भीम सेना के प्रमुख नवाब satpal Tanwar को नुपुर शर्मा पर अभद्र भाषा का प्रयोग करते हुए गलत टिप्पणी के मामले में दिल्ली पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। फिलहाल आपको बता दें कि नवाब satpal Tanwar को कोर्ट द्वारा जमानत मिल गई है, लेकिन आपको बता दें कि उनके साथ किस तरह से गलत तरीके से दिल्ली पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार किया, क्या पुलिस की मंशा थी, क्या नवाब satpal Tanwar के साथ कोई ऐसी घटना घटने जा रही थी जो कि आपको बता दें कि बहुजन समाज को पता नहीं था। इसी जानकारी आपको बता दें कि उन्होंने सोशल मीडिया पर दी है। उन्होंने बड़ा खुलासा किया है दिल्ली पुलिस का। उन्होंने लिखा कि दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने 16 जून 2022 को गुड़गांव के सेक्टर 14 से satpal Tanwar को धोखे से गिरफ्तार किया। आपको बता दें कि उन्होंने लिखा कि तीन गाड़ियों में बिना वर्दी के आए स्पेशल सेल के लोगों ने अचानक हमला बोल दिया। गिरफ्तारी का कोई भी कारण नहीं बताया, ना ही आईडी कार्ड दिखाए गए और ना ही अपनी उन्होंने पहचान उजागर की। अब आपको बता दें कि जो चंद नवाब satpal Tanwar हैं, उन्होंने लिखा है कि गिरफ्तारी के बाद satpal Tanwar को दिल्ली के सेक्टर 16 सी द्वारका स्थित स्पेशल सेल कार्यालय में ले गए। वहां उनसे बाबा साहब अंबेडकर जी और पैगंबर मोहम्मद के बारे में क्या कुछ दिल्ली पुलिस ने पूछा था, इसकी जानकारी खुद नवाब satpal Tanwar लाइव आकर सोशल मीडिया पर अपने भीम सेना के तमाम सैनिकों और बहुजन और जो भी भीम सेना के आपको बता दें कि सदस्य हैं उनके लिए सभी जानकारी देंगे। तो आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस ने उन्हें धोखे से गिरफ्तार किया था, इसकी जानकारी उन्होंने दी। साथ ही आपको बता दें कि पुलिस द्वारा उन पर कई अन्य अत्याचार किए गए, उन्हें टॉर्चर किया गया, इसकी जानकारी खुद नवाब satpal Tanwar जल्द ही लाइव वीडियो में आकर लाइव बताएंगे। इस पर आपकी क्या राय कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।